विल्कम है इस कुछन नहीं बोला है अपने पास वन मॉल ओफ फेरस ऑक्जालेट है यह अनायन बेसिकली ऑक्जाली कैसेट से आया इसलिए फेरस ऑक्जालेट बोलते है इसको तो वन मॉल यह है के मेन फोर का यूज करके इसको हम लोग ऑक्षिडाइस करेंगे कुश्यन पूछ रहा है वन मॉल ओब दिस विल रेकुआर हॉँट मेनी के मेन फोर के बारे में हम लोगों को पता है MnO4- अपने काम का है MnO4- gains 5 electron to convert to Mn2- in acidic medium बोला था ऐसे लिए तो ये बता है अब देखो Oxidize इसको करना है तो इसको detail में देखते हैं इसके अंदर दो लोग है Iron 2- और C2O4 2- अब हम लोग को पता होता है कि ये भी Oxidize होगा और ये भी Oxidize होगा तो ये Oxidize किसमें होगा Iron 3-plus में होगा और ये किसमें Oxidize होता Oxalate carbon dioxide होगा Carbon dioxide दो कार्बन का Highest oxidized state Carbon dioxide होगा कहीं भी कार्बन दिख जा है उसका Maximum possible oxidation किया गया है तो मतलब CO2 में वो पहुँच गया आप हमें पता करना होगा यहां कितना electron lose होगा तो ये तो पता है एक electron करेगा इसका भी तो देखना होगा ना तो चलो लिखते हैं इस लूजेस वन इलेक्टरन लॉस्ट बट इसका हम लोग पता करने जाएंगे कितना electron lose है तो पहले यहां टू कार्ब होगा तो यहां भी टू कार्ब होगा इसका oxidation state निकालना होगा इसका oxidation state निकाली है प्लस 3 आएगा एकस मतल से निकाली आएगा प्लस 3 आएगा इसका निकाली आएगा प्लस 4 तो प्लस 3 से प्लस 4 गया एक आटम लूजेस वन इलेक्टरन बट दो आटम की बात हो रहे है तो लूजेस 2 इलेक्टरन लॉस्ट तो मैं बोल सकता हूँ आवर कंपाउंड एप्फी से टू पोफोर विल लूज हो मैं रहे है 3 इलेक्टरन और बनेगा एप्फी 3 प्लस 2 सी ओ टू प्लस 3 इलेक्टरन और यहां कितना गेन कर रहे है 5 इलेक्टरन तो यह 3 इलेक्टरन है यहां और यहां 5 इलेक्टरन तो हम लोग को पता है कि हम लोग बैलेंस करेंगे तो इसको कैंसल होना है तो नॉर्मली हम लोग इसको 5 से मल्टिप्लाई करते हैं इसको 3 से बड़ देखो हम लोग को 5 मोल को आक्सिडाईज नहीं करना है हम लोगो वन मोल को ऑक्षिडाइस करें तो आविल कीप इसस वन यहां कोच नहीं करें यहां मैं यहां मुल्टिप्लाइ करूँगा 3 by 5 इसको मैं 3 by 5 से मुल्टिप्लाइ करें आएगा 3 by 5 mn of 4 minus plus 5 by 5 कांसल हो जाएगा plus 3 electron gives 3 by 5 mn 2 plus आप जेखो यह 3 electron 3 electron कांसल हो जाएगा 1 mol of this will require 3 by 5 mol of this our answer is 3 by 5 mols is required is required for 1 mol of iron oxalate okay thank you